नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। केरल के पलक्कड़ जिले में गर्भवती हथनी को विस्फोटक खिला करके मारने का मामला अभी शांत भी नहीं पड़ा था कि हिमाचल से वैसी ही खबर आ रही है। दोनों खबरों में सिर्फ इतना अंतर है कि हिमाचल में जो घटना हुई है उसमें गाय जीवित है, लेकिन उसका जबड़ा बुरी तरह से खत्म हो गया है। विस्फोट जिस तरीके से किया गया है, न तो वो फोटो देख सकते हैं और ना ही वीडियो। अब ये पूरा का पूरा मामला वीडियो बन के सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है। घटना जो बताई जा रही वो हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर के झंडूता के डाढ़ गांव का है। घायल गाय के मालिक ने खुद ही वीडियो बनाया है और उसने अपने एक पड़ोसी पे आरोप भी लगाया है।
मैं गुरदयाल सिंह, गांव डाढ़, तहसील झंडूता, जिला बिलासपुर, हिमाचल प्रदेश से। ये देखो, आज हम बोलते हैं कि गौ रक्षा करो। गौ रक्षा क्या की जाए? ये हमारा पड़ोसी है साथ में, नंदलाल है नाम इसका, मिस्त्री का काम करता है, धीमान है ये, ठीक है। इसने जानबूझ के ये काम किया है और अभी घर से भाग गया है। और अभी घर वाले क्या बोलते हैं कि कर लो जो कुछ भी करना है। तो इसका मतलब इनको किसी भी उससे ना तो प्रधान से डर है, ना किसी पुलिस वाले से डर है, हैं। तो ऐसे लोगों को सख्त से सख्त कार्रवाई करके इनको जो है जल्दी से जल्दी जेल की सलाखों के पीछे होना चाहिए।
हत्थ जोड़ दो हत्थ।
यही मेरी सबसे विनम्र निवेदन प्रार्थना है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किए ताकि गौ के बारे में सभी जागरूक हो सके।
मामले की जांच हो रही है। जैसे ही जानकारी मिली, संबंधित जिले के डीएसपी जो हैं मौके पे पहुंचे संजय कुमार, और उन्होंने बताया कि विस्फोटक के नमूने लेकर के और जांच के लिए भेजा गया है। पूरे मामले की बहुत ही सजिंदगी से छानबीन की जा रही है। जो भी इस मामले में दोषी मिलेगा उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। साथ में उन्होंने ये भी अपील की है कि इस मामले को सांप्रदायिक रंग न दिया जाए। आ, इस इन खबर की भी अपील है कि इस मामले को किसी भी सूरत में सांप्रदायिक रंग न दिया जाए। इसीलिए हम गाय के उस घायल फोटो को नहीं दिखा रहे हैं। सिर्फ जो गाय के मालिक हैं, जो रो भी रहा है और अपनी दर्द अपना दर्द बयां कर रहा है कि चुनौती दे करके इस काम को किया गया है और जिस व्यक्ति ने इस काम को किया है अब वो फरार है। जैसा कि डीएसपी और संबंधित पुलिस अधिकारियों ने बताया है कि उसकी तलाश की जा रही है, गांव के ग्राम प्रधान से लेकर और सब लोगों से जानकारी इकट्ठी की जा रही है और जैसे ही इस मामले में किसी कंक्रीट डिसीजन तक पहुंचते हैं, सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। कड़ी कार्रवाई होनी भी चाहिए ताकि आगे से कोई ऐसी हिमाकत न कर सके। कितनी अफसोसजनक बात है कि हथनी को लेकर के पूरे देश में संग्राम छिड़ा हुआ है, बवाल हो रहा है, विरोध हो रहा है और इधर गाय को ही विस्फोटक खिला करके उसको मारने की कोशिश की गई। वो गाय भी गर्भवती है और बहुत जल्दी बच्चा देने वाली है। तो चूँकि ये मामला बहुत ही संवेदनशील है, इसलिए इसे उसी हिसाब से निपटा जाना चाहिए। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।